कि नमस्कार आप देखरें पिडेश नियूज मैं हूँ पीसी सेमी दोस्तों आज हम अमारे चैनल के माध्य मुझे आपको एक ऐसे इंसान से रूबरू करवाने जा रहें जिनोंने अपनी मेहनत में कई अच्चिवमेंट प्राप्त किये हैं पहले देश की सेवा की अब किसान सेवा करेंगे तो इसकी पूरी भूमिका क्या थी इन्हों ने अपने लाइफ में क्या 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 किया इनकी जीवनी पर ही हम चर्चा भी करेंगे और सारा इनका जो व्यक्तित है वो भी बताएंगे कि एक छोटे से गाउं से निकल कर आज इनका एक चेरा बन गया है जो कहीं पर भी कोई भी सामाजिक धार्मिक काम होता है वहाँ सबसे पहले पहुंचते हैं फोजी भाईयों की स्यान और फोजी भाईयों के सम्मान के लिए यह हमेशा ततपर रहते हैं तो चले उनसे चर्चा करते हैं उनसे जानते हैं फोजी साब सबसे पहले तो डेर सारी सुपकाम नहीं आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरा पहला सवाल यही है आपसे कि जो आपको कर्शी प्रेख्षक में सपलता मिली है इसकी भूमी का क्या है उसके बारें बताएं देखो मैं 31 जुलाई 2020 को डिटायर्मेंट आया रिटायर्मेंट आने के बाद में हर फोजी के दिमाग में एक ही स्वाल उड़ता है कि यार मैं समाज के अंदर कैसे सेट हो पाऊं तो सभी तो इतने पडेली के होते नहीं है फोज में कुछ एक होते हैं कि जो सब्सक्राइब कर रखा है तो मेरे एक ही जिग्याशा थी कि मैं इतने दिन देश सेवा की बोर्डर के उपर समझ लो यानि कि इंडिया के चारू कोड़ों में मैंने सेवाएं दी है तो मेरे मन में यहीं विचार आया कि जम मैं 17 साल अभी देश सेवा की है तो यह मेरा बच दिन रात मैंने मेहनत की और इसमें मैंने सपलता हासिल की वो संगर्शील होता है इमांदार होता है निडर होता है ब्रस्टाजार नहीं है उसके दिल में कभी भी तो इसमें देखो संगर्श करना बहुत जरूरी है संगर्श नहीं करेंगे तो कोई भी काम नहीं होगा ऐसा कोई काम नहीं कि हम चाहे वो होगा नहीं अगर आप सही हो अपनी जगे तो ऐसा दुनिया में कोई काम नहीं कि आप उसको नहीं कर सकते, क्योंकि फोजी बंदा इसी सिदान से जीता है और आगे भी ऐसे जीते रहेंगे, तो अंत में मैं इतना ही बोलूँगा, कि इतने 17 साल मेरा मैं किसान करूं नहीं करता हूँ तो अब मैं किसान की शेवा करूँगा जीवन बचा हुआ है कि पोजी साहब आप आर्मी में आर्मी जोइन की आर्मी भरती हुए उससे पहले क्या थी उसके बारे मतरें देखो मैं नो जुलाई 2003 को आर्मी में मैंने जोइन किया यानि मेरा पेइमेंट शुरू हो गया था तो मेरे जो सिक्ष्या है तो सेकेंडरी मैंने यहां थोई स्कोल से की शीने सेकेंडरी मैंने राडावाज से की एक्रिकल्चर से इसके बाद में मैंने ग्रिज्वेशन LVS कोलेज जैपुर्शे की और मेरे शुरू से यह भावना थी कि यार मैं देश के लिए कुछ करूँ जजबा था तो मैंने मेहनत की और फर्ष्ट बर्ती में ही मेरा नमबर आ गया था तो मेरे को आज ही वो दिन याद है कि मैं तीन व इसमें सेलेक्शन हो एक मेरा तो फश्ट बस्ति में मेरा सेलेक्शन हुआ और नौ जुलाई 2003 को भियारों जुपाद्ध मेरे बुलावा पत्र आ गया और मैं चला गया और भगवान की द्यासे और मेरे चेतरुआश्यों के बड़ू के आशिर्वा शे चोटों के प्यार से कि मैंने 17 साल सुक्ष्यांती पुरुवक शेवा दे के शेवा निवरत हो गया अपने क्या क्या किया यह करशी प्रयोक्स के जोइनिंग आस्था के से लेकर आस्था आपके दौरा क्या योगदान रहा सर योगदान तो यही रहा कि मैं जब रिटायर्मेंट के करीब था तो आपने भी सुना होगा कि मेरे कल्यानप्रा मोड में जो रोड है उसी के उपर यह नव युवक है यह दोड लगाते थे चलो दोड तो लगा लो लेकिन आज कर यह इनमें जोशिला खून है कानू में लीड लगा कि तो पिछे वाला आगे वाला साधन उनको दिखाई नहीं देगा मैंने उनको कई बार रोका टोका भी लेकिन इस कान से सुनते इससे निकाल देते आज कर नव युवक है तो मैंने यहां पर एक दो आदसे हो गए तो उसके बाद मेरे दिमाग में एक यह किया है कि अगर मैं यहां रिटार्मेंट आता हूँ तो उसके बाद मैं इन बच्चों के लिए एक छोटा सा ग्राउंड तियार किया जाए जिससे की यह रोड पे जो भी दोड़दा लगाते हैं और तियार किया गया और वो बच्चे को एक शीडी पकड़ाई दी मैंने और छे मैने तक कंटिन्यू सुबह और श्याम मां उनको शेवाएं देता था और उन बच्चों को शीडी दिखा दी उसके बाद में बच्चे वहां तैयारी करते हैं अपनी और उसके बाद में आप प्राइब्रेरी भी होना चाहिए गाउं में तो मेरे गाउं में एक शाम मित्र मंडल है उनका सपोर्ट से पलस हमारे गुरू जी हैं आधर से मानता हूं मैं उनको राजेंदर जी पारिक जो रिटायर्मेंट से हो गे तो मैं उनसे राय लिया गाउं के भामासाओं से राय है तो बच्चे अपना वहां पढ़ाई करते हैं और तीसरा चीज वहां मेरे गाउं में एक नंदगर है तो वो लोग मैं जब सर्विस करता था तब से बोल रहे हैं मेरे को तो मां उनको यहीं बोला भाई आप गाहां के जो बड़े बुजूर्ग हैं उनको बताओ जो परत अंदर गाहों के सपोर्ट से वहां टंकी तियार करा के भच्चों के लिए मेरे को अच्छे दोस्ते बँगा के साइब को देखके वहाँ पे भी मैंने कई चेर रखवा दी कल्यानप्रा के अंदर हमारी बहुत पुरानी दूनी है मांगे से दाशी माराज वहाँ पे भी रखवाया इसके साथ में ही हमारे जो समसान भूमी है वहाँ पो बी रखवाई दोंचेर चेर वो मैं इसलिए रखवाई कि अगर आज हम कोई अच्छा काम आगयो के करते हैं तो समाज को यह नई सीख मिलती है वो भी उसके देख करेंगे तो जैसे वो चेर रखवाई तो उसके बाद में अभी मेरे गाओं के जो भी जैसे किसी की पुन्यतिती होती है किसी का बड्य होता है तो वहां रखवाते हैं इसके साथ साथ में मुख गो मोता को सबसे स्रोप्री मानता हूं इसलिए जो भी मेरा जैसे बड्य आ गया या और कोई छोटा पुन्टा प्रोग्राम हो गया तो आपने देखा भी होगा थोई गो साला के अंदर मैं प्रोग्राम रखता हूं और हमेश्या गो सिवा का आशिरवार लेता हूं जैसे कि है आपके प्रोशी गाम है तिलोगपरा वहां के के सोलजर थे सहीद पपुराम जी जो सहीद हो गये थे पपुराम जी सामोता उनके आप इसमारक अस्तल पर भी 15 अगस्त का आयोजन रखते हूं वो आपने कैसे क्या आ मेरे बड़े भाई के समान था गलवान घाटी के अंदर वो सहीद हो गये थे एक पपुराम सामोता जी नहीं शिक्कर जिले के अंदर कोई भी जवान अगर सहीद हो जाता है तो मैं वहां पोंशता हूं उनका सुख दुख में साथ देता हूं और रही बात ये अपने अगर्स देश सिवा के लिए किया तो मैं इनको फोजी को सबसे सरोप्रिय मानता हूं जो देश के लिए सहीद होता है उनको सबसे सरोप्रिय मानता हूं और मैं मेरे सारे काम चोड़के उनके काम में लगता हूं इसलिए पंदरा अगा सभी सिर्वान को याद किया जाता है जिसे की उनकी आत्मा को श्यानती मिल सके और अकेले पपुराम जी नहीं है मैं शिक्कर में देख लो चाहिए अपने सिरिमादबुर्ट तेशिल में देख लो कोई भी जवान सहीद होता है तो मैं वहां पक्का जाता हूं और उनका नमन करता हूं उनको आधस मानता हूं सर आपकी ये सेवा जो आप जैसे आपने बताया कि कोई भी इवेंट आपको मिलता है कोई भी मुखा मिलता है तो आप कुछ ना कुछ करते हो तो आप तो आप करसी प्रिवक्सक बन गए हो और जल्दी ही आपकी पॉस्टिंग हो जाएगी उसके बाद भी आपका यही रहेग के संगरस्व में सदोंगा और उनका साथ निवाओंगा जब प्रणांस रहेगी गांत तक उनका साथ दूंगा यह नवकरी वह करूँ करते सुइदा दी जाती है वह उन तक पहुचाऊंगा जिनको अफ्राइज है जो Klisikaन सरकार के दुवारा सुइदा दी जा रही है वो पूरी सुइदा उनको मैं दूँगा के वो वी समण्दी देख लो मैं लगनां को बीच पीच में बता का यहाई बी यह जा कि यह तो जैसे कि मेज जिफ हो जी जो पहले देश सेवा की अब संपून रूप से किसान सेवा करेंगे इन्होंने बता है इनका पास्ट क्या था परजेंट क्या है और आने वाला फ्यूचर क्या होगा जब भी मौका मिला इन्होंने हमेशा देश की सेवा की और अब मौका मिला है क किसान सेवा कि उसमें भी आगे हैं इसके अलावा समाज को लेकर भी इन्होंने बहुत अच्छे कारे के गाउं में लाइबरेरी खुलवाई प्रेरित क्या गाउंवालों को नंद घर के बात की वहां पर भी इन्होंने पादि की विवस्ता करवाई वह और वहां पर पैट जब इनको मुकल मिलता है तो कुछ न कुछ करते हैं अच्छा ही करते हैं और यह जो फौजी भाई हैं उनका बहुत बड़ा समान करते हैं इस सवाल ओकों के लिए कोई संदेश नवयूकों के लिए मेरा यही संदेश है कि आजकल देखने में आ रहा है तो मैं इनको यही राए दूंगा कि यह समय है आज का जैसे दिन है वह आज निकल जाएगा तो बाद में कितना भी कलो नहीं आएगा तो इन से मेरा यही निवेदन है कि यह जो सबसे पहले तो मॉबाइल फोन हम अगर सर्वीश लग जाएंगे तो बाद में चलाते रहो आरा किसान का बेटा है तो उसका पिता जी परिवार वाले कितना मेनद करते हैं कैसे कैसे पड़ाते हैं उनको तो उनको ध्यान में रखते हुए यह नवयोकव को सोचना चाहिए कि मेरे माबाप इतनी मेनद कर रहे हैं इसलिए वो अपने पढ़ाई को सूचारू रूप से जारी रखें और बर्तियों वगरा इनकी तियारी करें, सुबह जल्दी उठें, सुबह तियारी करें, शाम को करें, क्योंकि मैं सुरू सुरू में बोला था कि ऐसा कोई काम नहीं, जो हम नहीं कर सकते, लेकिन होनी चाहिए, सोच अपनी पक्की होनी चाहिए, तब ही हम कर सकते हैं, तो मैं नहीं क्यों से यही निवेदन करूँगा, कि मोबाइल को उपर ध्यान कम रखें, पढ़ाई को उपर ज्यादा रखें, मैं बहुता हूं सपलता अवश्य मिली गया आपको जैहिन, शुक्रया सार, आप हम से जुड़े, धन्यवाद,